हेलो दोस्तों, तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं the fun they had chapter के multiple choice question English class 9। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो अगर हम सबसे पहला क्वेश्चन देखें तो वो दिया गया है Tommy walked away with dash है बुक बीनीथ his arm. ठीक है, जो टॉमी होता है वो किस चीज़ के साथ, ठीक है, क्या चीज़ लेकर वो चला जाता है अपने हाथ में। तो आंसर है डस्टी, यानी जो डस्टी बुक होता है उसको अपने हाथ में लिए हुए जो टॉमी होता है वो दूर चला जाता है। क्वेश्चन टू की बात करें तो वो है अकॉर्डिंग टू द मार्गी, यानी मार्गी के हिसाब से in an older time the schools were, यानी मार्गी के हिसाब से पुराने समय में स्कूल कैसे होते थे। तो आंसर है फनी, पुराने समय में जो स्कूल होते थे काफ़ी फनी होते थे। क्वेश्चन थ्री है whose father knew as much as a teacher, किसके पिताजी, ठीक है, टीचर को अच्छी तरह से जानते थे, as much as a teacher यानी टीचर की तरह। तो आंसर है टॉमी के पिताजी। क्वेश्चन फोर की बात करें वो है how many subjects are mentioned in this chapter, इस चैप्टर में कितने जो सब्जेक्ट हैं उसको मेंशन किया गया है। तो आंसर है थ्री सब्जेक्ट। क्वेश्चन फिफ्थ की बात करें तो वो है why should anyone write about school who said this, यानी ये किसने कहा कि सबको स्कूल के बारे में क्यों लिखना पड़ता है। तो आंसर है मार्गी, मार्गी ने कहा। क्वेश्चन सिक्स है Margie was disappointed because they, जो मार्गी थी वो निराश थी इसलिए they didn't take away the mechanical teacher, क्योंकि वे मैकेनिकल टीचर से दूर नहीं जा सकते थे या मैकेनिकल टीचर को दूर नहीं भेज सकते थे क्योंकि वो क्या था, एक रोबोट था। Question seven, Margie had to write out her homework, जो मार्गी है, ठीक है, उसको होमवर्क लिखना पड़ता था। किस फॉर्म में होमवर्क लिखना पड़ता था? इन अ पंच कोड, क्योंकि वो कंप्यूटर में लिखती थी तो पंच कोड के थ्रू उसको अपना होमवर्क कंप्लीट करना पड़ रहा था। क्वेश्चन एट की बात करें वो है after fixing the mechanical teacher the big screen displayed, यानी जब मैकेनिकल टीचर जो रोबोट टीचर होता है वो बन जाता है तो क्या ज़्यादा, ठीक है, डिस्प्ले होता है स्क्रीन पर। तो आंसर है all the lessons and questions asked, जितने भी लेसन्स के क्वेश्चंस पूछे गए थे वो बड़े से स्क्रीन पे क्या होता है, आ जाता है जब मैकेनिकल टीचर पूरी तरह से बन जाता है। Question nine, the country inspector had a whole box of, जो कंट्री इंस्पेक्टर, कंट्री इंस्पेक्टर किसको बोला जाता है, यहाँ पे एक रोबोट टीचर को कंट्री इंस्पेक्टर भी बोला जा रहा है, ठीक है। तो किस चीज़ का था, वो एक बॉक्स का था जो कि टूल्स उसमें ढेर ढेर सारे टूल्स थे और डायल्स थे और उसमें कुछ वायर लगी हुई थी।
क्वेश्चन टेन है, why did Margie hate school now more than ever, यानी जो मार्गी थी वो स्कूल से क्यों नफरत करती थी? तो आंसर है B, because of her score in geography, क्योंकि उसका जो स्कोर था जियोग्राफी में काफ़ी कम था, इसलिए वो स्कूल से काफ़ी हेट करती थी। Which gets worse and worse, जो कि उसका मार्क था वो बुरा पे बुरा होता जा रहा था, मीन्स कि जो उसके स्कोर थे जियोग्राफी में वो कम होते जा रहे थे। Question eleven, Margie was scornful. Scornful का मतलब होता है अपमानजनक, ठीक है, या अपमानपूर्ण। तो मार्गी जो थी ना वो अपमानपूर्ण या हम बोल सकते हैं कि आ, बहुत बुरा महसूस कर रहे थे। क्यों? आंसर है knowing that the real book detail about school, ये जानकर कि जो पूरा, ठीक है, बुक है वो स्कूल के बारे में है, ठीक है, ये जानकर जो मार्गी रहती है काफ़ी दुखी हो जाती है, ठीक है। क्वेश्चन ट्वेल्व है, according to the Tommy the real book was, Tommy के हिसाब से जो रियल बुक था वो क्या था? ए वेस्ट, एक तरह का वेस्ट की तरह था। Question thirteen, the kids in the old schooling pattern went home together, जब पुराने ज़माने में स्कूल के जो बच्चे थे, ठीक है, वो कब जाते थे घर और कैसे जाते थे? तो आंसर है at the end of the day, यानी वो घर कब जाते थे? जब पूरा दिन समाप्त हो जाता था, मीन्स मीन्स की शाम को जाते थे। क्वेश्चन फोर्टीन है, while inserting her homework in a paper slot, यानी जो होमवर्क होता था वो एक पेपर स्लॉट में लोग इंसर्ट करते थे, क्योंकि उस समय क्या था, इस कहानी के अकॉर्डिंग ये जो चीज़ें हैं ना काफ़ी आगे की सोची जा रही है। मार्गी वाज थिंकिंग अबाउट, जब मार्गी अपना होमवर्क, ठीक है, होमवर्क जो था पेपर स्लॉट में डालती है तो किस किस चीज़ के बारे में सोच रही होती है? आंसर है ओल्ड स्कूल, यानी पुराने ज़माने के स्कूल के बारे में सोच रही होती है। क्वेश्चन फिफ्टीन है, what did the teacher in the real book do, real book में जो टीचर होते हैं क्या करते हैं? आंसर है C, taught and give question in a person, वे क्या करते थे? वे पढ़ाते थे और लोगों को क्वेश्चन देते थे। Question sixteen, why did Margie find the old schools interesting, जो मार्गी थी उसको क्यों ओल्ड स्कूल काफ़ी इंटरेस्टिंग लगता था? आंसर है ऑल। क्यों लगता था? बिकॉज ऑफ फन, क्योंकि ओल्ड स्कूल में काफ़ी लोग फन करते थे। दूसरी बात है बिकॉज ऑफ ह्यूमन टीचर, उस समय क्या था, ओल्ड स्कूल में ह्यूमन टीचर्स पढ़ाते थे, ना कि रोबोट पढ़ाते थे। सी है बिकॉज ऑफ मेनी फ्रेंड्स, उस समय ढेर सारे फ्रेंड्स भी बनाए जा सकते थे क्योंकि स्कूल में ढेर सारे बच्चे भी आते थे। लेकिन रोबोट के ज़माने में इस लेसन के अकॉर्डिंग लोग जो बच्चे थे वे घर में अपने खुद के घर में पढ़ते थे कंप्यूटर से। Question seventeen, What was the difference between old school and modern school? Modern school में और ओल्ड स्कूल में क्या डिफरेंस है? तो आंसर है ऑल। क्या क्या डिफरेंसेस है देखते हैं। Old school had many friends and modern school had no friends. ठीक है, यानी पहले के स्कूल में क्या थे, ढेर सारे फ्रेंड्स बनाए जा सकते थे, लेकिन अब जमाने इस अकॉर्डिंग के, यानी इस चैप्टर के अकॉर्डिंग कुछ फ्रेंड नहीं थे मॉडर्न स्कूल में, कोई भी फ्रेंड नहीं था। बी है old schools had human teacher. पहले के ज़माने में जो स्कूल थे उसमें ह्यूमन टीचर थे, लेकिन आजकल के ज़माने में क्या हैं, रोबोट टीचर हैं। ठीक है, सी अगर बात करें वो है old school had a play ground. Old school में क्या होते थे, प्ले ग्राउंड होते थे, लेकिन मॉडर्न स्कूल में प्ले ग्राउंड नहीं होते, आपको खुद को घर में बैठकर कंप्यूटर स्क्रीन यानी कंप्यूटर से पढ़ना होता था। क्वेश्चन 18 की बात करें तो वो है how much time was taken to repair Tommy's teacher. Tommy की जो रोबोट टीचर था वो कितना समय लिया रिपेयर होने में? तो आंसर है वन मंथ, यानी एक महीना लिया टॉमी का जो रोबोट टीचर था वो रिपेयर होने में। क्वेश्चन 19 की बात करें तो वो है what did the country inspector to do help Margie, यानी किस तरह से जो कंट्री इंस्पेक्टर था मीन्स की रोबोट टीचर था वो मार्गी का किस तरह से हेल्प करता है। तो आंसर है he reset the teachers to Margie level, क्योंकि वो क्या करता है, कंट्री इंस्पेक्टर जो होता है ना वो क्या करता है, उसको सेट कर देता है। किसको सेट कर देता है? उसके टीचर को, रोबोट टीचर को मार्गी के दिमाग के लेवल के बराबर। Question 20, why did Margie's mother call the country inspector, यानी मार्गी की मदर कंट्री इंस्पेक्टर क्यों बुलाती थी? तो आंसर है डी, क्यों बुलाती थी? To check the fault in Margie teacher, यानी फॉल्ट को चेक करने के लिए मार्गी के टीचर में, ठीक है, in the geography section, geography section में, ठीक है। मार्गी कौन है? मार्गी एक रोबोट नहीं है, एक क्या है, इंसान है, जो कि वो कंप्यूटर जो रोबोट टीचर है उसको फिक्स करता था, मीन्स कि वो एक रिपेयर करता था, बनाता था, यानी एक तरह का मिस्त्री था, ठीक है। तो उनकी जो मम्मी थी ना, फॉल्ट चेक करने के लिए मार्गी के टीचर के रोबोट में, ठीक है, जो कि जियोग्राफिक सेक्शन को चेक करने के लिए बुलाती थी हमेशा कंट्री इंस्पेक्टर को। Question 21, who was the regular teacher who taught the lesson, कौन हमेशा रेगुलर टीचर रहता था और कौन पढ़ाता था हर एक लेसन को? तो आंसर है D, mechanical robot teacher who teaches Margie and Tommy. क्या था? मैकेनिकल रोबोट टीचर था जो कि मार्गी को और टॉमी को पढ़ाता था। Question 22, where did Tommy and Margie read various books, जो टॉमी थे, टॉमी था, ठीक है, और जो मार्गी थी वो दोनों सारे बुक्स को कहाँ पे पढ़ते थे? तो आंसर है ऑन ए कंप्यूटर स्क्रीन, वो कंप्यूटर स्क्रीन पे पढ़ते थे। क्वेश्चन 23 की बात करें तो वो है where was Margie's school, Margie का स्कूल कहाँ पे था? तो आंसर है D, in a room in her house where a computer was set up, यानी जो उसका स्कूल था मार्गी का वो उसके रूम में, उसके घर में था, जो कि वहाँ पे कंप्यूटर सेट किया गया था जिससे कि वो पढ़ सके।
Question 24, who was teaching the students in the modern era, यानी मॉडर्न ईरा में यानी मॉडर्न दौर पे, दौर में स्टूडेंट को कौन पढ़ा रहा था? तो आंसर है अ मैकेनिकल रोबोट टीचर, एक टीचर यानी रोबोट टीचर पढ़ा रहा था किसको? स्टूडेंट्स को। Question 25, where did Tommy find the book, जो टॉमी होता है उसको कहाँ पर बुक मिलता है? तो आंसर है इन हिज हाउस, उसके घर में ही उसका बुक मिल जाता था, उसको शॉप पे नहीं जानी पड़ती थी। Question 26, how old is Tommy, Tommy कितने साल का था? तो आंसर है 13 ईयर्स ओल्ड, वो 13 साल का था। Question 27, who is the author of the lesson, इस लेसन के लेखक कौन है? तो आंसर है इसाक असिमोव है। क्वेश्चन 28 है, how old is Margie, Margie कितने साल की थी? तो आंसर है 11 ईयर्स ओल्ड, यानी वो 11 साल की थी। क्वेश्चन 29 है, what is a debate, debate क्या होता है? तो आंसर ए है a contest to show ability in argument between two people, and debate हम लोग उसको कहते हैं जो किसी एक पार्टिकुलर चीज के बारे में आर्गुमेंट होता है, यानी दो लोग बातें करते हैं, उसको हम बोलते हैं debate. Question 30, what is virtual reality, virtual reality क्या होता है? आंसर है नन, इसमें से कोई नहीं है। आई होप आपको वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा please like and subscribe my channel. Thank you.